सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel mishra ji technical को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
दोस्तों, गुलाम वंश हमारे मध्यकालीन भारतीय इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण राजवंश माना जाता है। इसका कारण है दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत की जो नींव पड़ी थी दोस्तों, वो इसी राजवंश से पड़ी थी। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम गुलाम वंश के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इससे पहले मैंने सल्तनत युग की पृष्ठभूमि, मौर्य वंश, गुप्त वंश और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में वीडियो बना दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां से जाकर देख लीजिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और गुलाम वंश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sumit mishra, स्वागत है आप सभी का mishra ji technical में। दोस्तों, मैंने इससे पहले की वीडियो सल्तनत युग की पृष्ठभूमि में आप सभी को बताया था कि मोहम्मद गौरी की कोई औलाद नहीं थी। इस वजह से उसने अपना उत्तराधिकार अपने सबसे प्रिय गुलाम kutubbuddeen aibak को सौंप दिया और वापस अपने वतन को चल पड़ा। लेकिन दोस्तों, रास्ते में ही कुछ विद्रोहियों ने उस पर हमला कर दिया, जिससे 15 मार्च सन 1206 ईस्वी को उसकी मृत्यु हो गई। इधर दोस्तों, दिल्ली सल्तनत पर गुलाम वंश की नींव पड़ ही चुकी थी। kutubbuddeen aibak उसका सबसे पहला शासक था और इसी ने गुलाम वंश की नींव डाली थी। दोस्तों, गुलाम वंश को ममलूक वंश भी कहा जाता है। अभी हाल ही की एक किसी एग्ज़ाम में, शायद सीजीएल का एग्ज़ाम था, उसमें पूछा गया था ममलूक वंश का संस्थापक कौन है, तो इसका संस्थापक भी kutubbuddeen aibak था। ठीक है, आइए अब बात कर लेते हैं kutubbuddeen aibak के बारे में। दोस्तों, kutubbuddeen aibak अपनी जनता के प्रति, अपनी प्रजा के प्रति बहुत ही उदार शासक था। इसके उदार शासक होने की वजह से ही इसे लाख बख्श कहा जाता था। दोस्तों, पहले इसकी राजधानी लाहौर थी, लेकिन इसने अपनी राजधानी को लाहौर से स्थानांतरित करके दिल्ली में परिवर्तित कर दिया। kutubbuddeen aibak ने कुरान ख्वां की उपाधि धारण की और अजमेर में अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण कराया। दोस्तों, kutubbuddeen aibak ने ही कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ करवाया। कुतुब मीनार का नाम प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर रखा गया और कुतुब मीनार के अंदर ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की मज़ार भी है। लेकिन दोस्तों, कुतुब मीनार का कार्य अभी अधूरा ही था, अभी केवल दो ही मंजिला बना हुआ था कि चौगान खेलते समय kutubbuddeen aibak की घोड़े से गिरकर मौत हो गई। दोस्तों, kutubbuddeen aibak 1206 से 1210 तक यानी केवल चार सालों तक दिल्ली पर राज कर पाया। लाहौर में मृत्यु होने के बाद एक बार फिर से दिल्ली की गद्दी पर बैठने के लिए इसके उत्तराधिकारियों में होड़ मच गई। दोस्तों, नियम के अनुसार kutubbuddeen aibak का पुत्र आराम शाह 1210 ईस्वी में गद्दी पर तो बैठ गया, लेकिन वह बहुत ही अयोग्य शासक था। इस वजह से kutubbuddeen aibak का जो दामाद था iltutmish, जो कि kutubbuddeen aibak का गुलाम भी था, उसने विरोध जाहिर किया।
और गद्दी पर बैठने की मंशा जाहिर की, जिस वजह से kutubbuddeen aibak के दामाद या फिर गुलाम iltutmish और आराम शाह के बीच में युद्ध हुआ। इस युद्ध में दोस्तों iltutmish विजयी रहा और 1210 ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर बैठा। दोस्तों iltutmish ने 1210 से 1236 ईस्वी तक शासन किया। iltutmish को तुर्कों की भारत विजय को स्थापित प्रदान करने का श्रेय दिया जाता है। अपने शासनकाल के आरंभिक वर्षों में iltutmish की निगाह उत्तर पश्चिम पर टिकी हुई थी। खारिज्म शाह की गजनी विजय से उसकी स्थिति के लिए एक नया खतरा पैदा हुआ। इस खतरे को टालने के लिए iltutmish ने लाहौर के लिए कूच किया और उस पर कब्जा कर लिया। iltutmish को कुबाचा से निपटने का अवसर मिल गया और उसने उसे मुल्तान तथा कच्छ के रण से उखाड़ फेंका। इस प्रकार दिल्ली सल्तनत की सीमा एक बार फिर से सिंधु नदी को छू रही थी। iltutmish ने ग्वालियर और बयाना पर फिर से कब्जा करने के लिए कदम उठाए। अजमेर और नागौर पर उसकी सत्ता कायम रही और उसने रणथंभौर और जलौर पर आक्रमण करके वहाँ भी अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। उसने मेवाड़ की राजधानी नगादा, जो कि उदयपुर से लगभग 22 किलोमीटर दूर है, उस पर भी हमला किया और उस पर भी विजय स्थापित कर ली। दोस्तों, मैंने अभी बताया कि kutubbuddeen aibak ने कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ कराया था। तो उस कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को पूरा iltutmish ने ही कराया था। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि निर्माण शुरू कौन कराया था तो kutubbuddeen aibak, और कुतुब मीनार बनवाया क्या कौन था पूर्ण रूप से, तो फिर iltutmish. ठीक है दोस्तों, iltutmish ने ही चांदी का टका और तांबे का जीतल नामक सिक्का चलवाया। iltutmish के सिक्कों पर एक तरफ उसकी तस्वीर होती थी तथा दूसरी तरफ हिंदू देवी की तस्वीर हुआ करती थी। iltutmish ने 40 गुलामों का एक दल बनाया था जिसे तुर्कान ए चहलगानी या फिर चहलगानी कहा जाता था। बलबन उस चहलगानी का प्रमुख सदस्य था। iltutmish के दरबार में मिनहाज सिराज तथा मलिक तजाउद्दीन जैसे कवियों को संरक्षण प्राप्त हुआ था। दोस्तों, iltutmish ने इक्तावादी प्रथा का प्रचलन प्रारंभ किया और कई मकबरे भी बनवाए, जिसमें सुल्तानगढ़ी का मकबरा और iltutmish का मकबरा प्रमुख है। दोस्तों, सुल्तानगढ़ी का मकबरा भारत का पहला मकबरा है। दोस्तों, अपने जीवन के अंतिम वर्षों में iltutmish उत्तराधिकार के प्रश्न को लेकर बहुत परेशान था, क्योंकि वह अपने जीवित बेटों में से किसी को भी गद्दी के लायक समझता ही नहीं था और वाकई में उसके जितने भी बेटे थे वो गद्दी के लायक थे भी नहीं। वो बस अय्याशी करते थे और राज का पूरा मज़ा लिया करते थे। उन लोगों को ना ही राज्य की कोई चिंता थी और ना ही उनके पास कोई ऐसी कला थी जो राजाओं के पास होती है। ना ही शस्त्र विद्या का ज्ञान था, ना ही राजनीति का ज्ञान था, मतलब वो बिल्कुल अयोग्य ही थे। इस वजह से काफ़ी सोच विचार कर iltutmish ने अपनी बेटी को उत्तराधिकार के रूप में चुनने का फैसला किया।
हालांकि ये फैसला बहुत ही बड़ा फैसला था, क्योंकि razia sultan पहली महिला शासिका थी। इससे पहले कोई भी महिला अभी तक राजगद्दी पर नहीं बैठी हुई थी। रजिया के भाइयों के साथ साथ बहुत से सरदारों ने भी इसका विरोध करना शुरू कर दिया। सन 1236 ईस्वी में दिल्ली के अमीर सरदारों ने iltutmish के इच्छा के विपरीत iltutmish के अयोग्य पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज शाह को दिल्ली का सुल्तान बना दिया। लेकिन फिर भी उनके पुत्रों की अयोग्यता के कारण पूरे साम्राज्य में असंतोष व्याप्त हो गया। इसका लाभ उठाकर रजिया ने दिल्ली पर अधिकार कायम कर लिया। अपने दावे को मनवाने के लिए रजिया को अपने भाइयों और शक्तिशाली तुर्क अमीरों के खिलाफ संघर्ष करना पड़ा और वह केवल तीन वर्ष तक ही शासन कर पाई। उसी के शासनकाल में सत्ता के लिए राजतंत्र और उन तुर्क सरदारों के बीच संघर्ष आरंभ हुआ, जिन्हें कभी-कभी चहलगामी या चालीसा कहा जाता है। रजिया ने जनाना पोशाक का त्याग करके बिना बुरके पर्दे का दरबार लगाना शुरू कर दिया। दोस्तों, रजिया दरबार में कुबा, जिसे कि कोट कहते हैं, और कुलाह, जिसे कि टोपी कहते हैं, पहनकर दरबार में जाया करती थी, जिससे वहाँ के कट्टरपंथी सरदार असंतुष्ट रहने लगे और बस विद्रोह की तलाश में लगे हुए थे। इतना ही नहीं, वह शिकार पर भी जाती थी और युद्ध में सेना का नेतृत्व भी किया करती थी। जब लाहौर और सरहिंद में विद्रोह भड़क उठा तो उसने खुद ही सेना लेकर लाहौर पर आक्रमण कर दिया और वहाँ के सूबेदार को अपनी अधीनता मानने पर मजबूर कर दिया। जब वह सरहिंद की ओर बढ़ रही थी तो उसी समय उसी के खेमे में विद्रोह भड़क उठा और याकूत खां को मौत के घाट उतार दिया गया। दोस्तों, इसी दौरान रजिया को तबर हिंद में बंदी बना लिया गया, लेकिन रजिया ने अपने बंदी बनाने वाले सरदार अल्तुनिया को अपने पक्ष में मिला लिया और उससे शादी कर लिया। दोस्तों, रजिया का मकसद साफ था, वह दिल्ली की सत्ता दोबारा हासिल करने के लिए ही सरदार से शादी की थी, लेकिन वह इस बार असफल हुई। दोस्तों, रजिया केवल तीन ही वर्षों तक शासन कर पाई थी। 12 अक्टूबर 1240 ईस्वी को कुछ डाकुओं ने अल्तुनिया और रजिया पर आक्रमण कर दिया। रजिया बहुत बहादुरी से लड़ी, लेकिन मारी गई। दोस्तों, रजिया की मृत्यु के बाद iltutmish के तीसरे पुत्र मुइजुद्दीन बहराम शाह दिल्ली का सुल्तान बना, जो बहुत ही अयोग्य शासक था, जिसका लाभ उठाकर बारह सौ पैंसठ ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन दिल्ली का सुल्तान बन बैठा। बलबन इलबरी जात का तुर्क था, जिसका मूल नाम बहाउद्दीन था। दोस्तों, बलबन को किशोरावस्था में ही मंगोलों ने पकड़ लिया था। बाद में व्यापारियों से iltutmish ने उसे खरीद लिया। बलबन iltutmish के 40 गुलामों के प्रसिद्ध समूह चहलगानी का प्रमुख सदस्य था।
दोस्तों, बलबन जब दिल्ली का सुल्तान बना तो उसने स्वयं को अल्लाह का धरती पर प्रतिनिधि घोषित किया। बलबन ने चहलगानी के सदस्यों का दमन कर दिया तथा उसने अपने विरोधियों को निर्दयता से समाप्त करना शुरू कर दिया। यही कारण है कि कहा जाता है कि बलबन ने अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए लौह और रक्त की नीति अपनाई। दोस्तों, बलबन के तौर तरीके अक्सर कठोर और अवांछनीय हुआ करते थे, लेकिन इसमें संदेह नहीं है कि उसकी गद्दी नसीनी के साथ मजबूत और केंद्रीकृत शासन के युग का सूत्रपात हुआ। अपने आप को पूरे हालात से वाकिफ रखने के लिए बलबन ने हर महकमे में जासूस लगवाए। आंतरिक अशांति और अव्यवस्था से निपटने के लिए और पंजाब में अपना पैर जमा चुके तथा दिल्ली सल्तनत के लिए खतरा बने मंगोलों का सामना करने के लिए बलबन ने एक शक्तिशाली केंद्रीकृत सेना संगठित की। इस प्रयोजन से उसने सैन्य विभाग दीवान अर्ज का पुनर्गठन किया। दोस्तों, सुल्तान की प्रतिष्ठा को बढ़ाने के लिए बलबन ने दरबार में सिजदा तथा पाबोस नामक दो प्रथाएं शुरू की। सिजदा का अर्थ होता है घुटनों के बल बैठकर सुल्तान के सामने सिर झुकाना और पाबोस का अर्थ होता है पेट के बल लेटकर सुल्तान के पैरों को चूमना। दोस्तों, निसंदेह है कि वह दिल्ली सल्तनत के प्रमुख निर्माताओं में से एक था। राजपथ की शक्ति का रोब जमाकर बलबन ने दिल्ली सल्तनत को मजबूत बनाया, लेकिन वह भी मंगोलों के हमलों से उत्तर भारत को पूरी तरह सुरक्षित नहीं कर सका। बारह सौ छियासी ईस्वी में मंगोलों ने उसके साम्राज्य पर आक्रमण किया और इस युद्ध में उसका बड़ा पुत्र मोहम्मद खां मारा गया, लेकिन मंगोलों की पराजय हुई। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि पुत्र की मृत्यु के बाद उसके हृदय पर बहुत बड़ा आघात पड़ा, जिसके कारण बारह सौ छियासी ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। दोस्तों, बारह सौ छियासी ईस्वी में बलबन की मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत पर एक बार फिर से अनिश्चितता की स्थिति उत्पन्न हो गई। लगभग चार साल बाद सन बारह सौ नब्बे ईस्वी में खिलजी अमीरों के एक गुट ने बलबन के अयोग्य उत्तराधिकारियों को हटाकर अपने नेता जलालुद्दीन खिलजी को गद्दी पर बैठा दिया और यहीं से खिलजी वंश की स्थापना हो गई। खिलजी वंश को दोस्तों मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। आज की इस वीडियो में केवल गुलाम वंश को बताना था। तो गुलाम वंश दोस्तों बारह सौ छः ईस्वी से बारह सौ नब्बे ईस्वी तक चला। दोस्तों, इससे पहले मैंने मौर्य वंश, गुप्त वंश, सिंधु घाटी की सभ्यता और दिल्ली सल्तनत की पृष्ठभूमि के बारे में बताया है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो, आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियो आपको पहुंच जाए। और बस इन दोनों वीडियोज़ को भी देख लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।